ये देखो, ये रात को यहाँ पे आके सभी ये जो जानवर हैं मेरे, जितने भी पक्षी हैं, सभी इनके ऊपर आके बैठ जाते हैं। ठीक है, तो मैंने इस तरीके से बना रखी ताकि इससे इसके ऊपर ज़्यादा मुर्गियाँ आ पाए। टोटल जो कॉस्ट है वो लगभग 25,000 के आसपास आई है इसके अंदर, इस फार्म के अंदर। जो ये अपना मुर्गा है, मैं ये लेके आया था एक भाई के पास में, बहुत ही बेहतरीन मुर्गा है मेरा, अच्छी क्रॉसिंग करता है। और जो ये मुर्गा, इसका नाम मैंने रखा है अमरीशपुरी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका poultry pan info में। और दोस्तों काफ़ी टाइम बाद मेरे इस चैनल पे वीडियो आ रही है और जो ये आज की वीडियो है ये होएगी अपने फार्म की, यानी कि अपने देसी poultry farm की। मैंने भी फाइनली अपना देसी poultry farm बना लिया। बहुत सारे भाई पूछते थे कि आपका poultry farm कहाँ पे है, तो फाइनली मैंने ये अपना एक desi poultry farm बना लिया है। तो आज मैं आपको इसका पूरा टूर करवाऊँगा, कैसे मैंने ये फार्म बनाया और किन किन बातों का ध्यान रखा और बाकी क्या कमी रही, वो मैं सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक एंड तक देखते रहें। और साथ साथ दोस्तों, जो आपको स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, ये मेरा एक व्हाट्सअप ग्रुप है जिसमें बहुत सारे poultry फार्मर भाई जुड़े हुए हैं, तो आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। आपको क्या करना है, आपके स्टेट का नाम और अपने खुद का नाम लिख के मेरे को व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, ताकि मैं आपको ये व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करवा सकूँ, जिससे आपको मार्केटिंग करने में भी हेल्प मिलेगी। साथ में जो poultry farming में बीमारी आती है वो भी आपको एक दूसरे फार्मर से जानने के लिए ज़रूर मिलेगी। तो बाकी चलिए, जो आज की वीडियो उसको यहाँ पे हम कवर करेंगे। तो दोस्तों ये थोड़ा गेट है, ये मैंने एक जुगाड़ से बनवाया है। ये देखो आप, ये गेट इस तरीके से मैंने पूरा जुगाड़ से बनाया है। ऐसी जो गमले के बाहर के जालियाँ लगती हैं, उस जाली से मैंने इसको ऐसे वेल्डिंग करवा के, सिरिये को ऐसे वेल्डिंग करवा के और ऐसे मैंने इसको बनाया है। तो बाकी ये देखो दोस्तों, थोड़ा सा मुर्गा बाहर आ रहा था अपना, तो इस वजह से थोड़ा वीडियो में अड़चन आई है। तो दोस्तों ये मैंने अपना फार्म बनाया है, ये देखो। तो अभी के लिए मैं इसे थोड़ा बंद कर देता हूँ। और जो ये अपना मुर्गा है, मैं ये लेके आया था एक भाई के पास में, बहुत ही बेहतरीन मुर्गा है मेरा, अच्छी क्रॉसिंग करता है। और जो ये मुर्गा, इसका नाम मैंने रखा है अमरीशपुरी, <laughs> क्योंकि भाई साहब ये किसी भी और जो मुर्गे हैं, मान लो दो ही मुर्गे मेरे पास में, एक वो है और एक ये है। तो ये जो मुर्गा है किसी और दूसरे मुर्गे को साथ में रहने नहीं देता, थोड़ा सा उसे मारता है, इस वजह से इसको थोड़ा सा हम अलग ही रखते हैं। लेकिन मेरा ये अच्छा मुर्गा है, मतलब कि इसकी क्वालिटी बेहतरीन है, तो इसलिए मैंने इसको रखा हुआ है। ये मेरी प्योर देसी जो गावरन बोलते हैं वो ये मुर्गियाँ हैं। और थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा स्ट्रक्चर बता देता हूँ। ये देखो, ये हमने इनके अंडे देने के लिए बनाई है, ऐसे टैन रखी है इसके ऊपर, ये देखो।
और ये जो ट्रे हैं ये भी रखी हुई हैं ताकि ये यहाँ पे आके आराम से अंडा दे सकें। तो जो मेरी मुर्गियाँ हैं वो मोस्टली इसके अंदर आके अंडा देती हैं अभी फ़िलहाल। तो अभी थोड़ा कम टाइम हुआ है मेरे को लाए हुए, धीरे धीरे इनको हैबिट पड़ जाएगी, फिर उसके बाद में ये यहाँ पे आके अंडा देने लग जाएंगी लगभग सारी मुर्गियाँ। ये मैंने इस तरीके से इनके बैठने के लिए बना रखा है। ये देखो, ये रात को यहाँ पे आके सभी ये जो जानवर हैं मेरे, जितने भी पक्षी हैं, सभी इनके ऊपर आके बैठ जाते हैं। ठीक है, तो मैंने इस तरीके से बना रखी ताकि इससे इसके ऊपर ज़्यादा मुर्गियाँ आ पाए। तो ये अपना जैसे जो होते हैं पेड़ वगैरह, उन्हीं के जो डाले होते हैं वो मैंने इसके अंदर यूज़ करे हैं। जो हम बांस के लट्ठे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़े महंगे आते हैं। तो आप अभी के लिए शुरुआत के लिए अपना जुगाड़ ऐसे कर सकते हैं। इस तरीके से पेड़ के जो लट्ठे होते हैं, आपके घरों में पेड़ होते हैं, उनके लंबे लंबे ऐसे लट्ठे होते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हो। और ये जो बाहर के आपको दिख रहा है, इसको हमारे यहाँ पे पूड़े बोल देते हैं, ये जो बाहर लगा हुआ है। बाकी इन्हें सरकंडे भी बोल देते हैं बाहर यूपी, बिहार और अदर स्टेट में। ये देखो, ये सरकंडे यहाँ पे दिख रहे होंगे आपको। ये मैंने इसलिए लगाए हैं ताकि गर्मियों में तो इसके अंदर ठंड मेंटेन रहती है, मतलब कि यहाँ पे जो ठंड रहती है फार्म के अंदर, मतलब सीधी लुए जो गर्म हवाएं चलती हैं वो नहीं लगती। और साथ में सर्दियों के अंदर ये गर्म रहता है। इसका मतलब नेचुरल एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। तो आप भी अपने फार्म में ऐसे ही बाहर से यूज़ कर सकते हैं। बाकी ऊपर मैंने इसके सीमेंट की टैन लगाई है। बाकी जो अपना फार्म है ये लगभग 20 इसकी लंबाई है और लगभग 8 फुट की ये जो टैन है मेरे ऊपर, ये जो टिन लगी हुई है ये 8 फुट की है। तो लगभग ये चार चार ये जैसे चार हिस्से होते हैं, ये चार चार हिस्से ये बाहर बाहर हैं। तो लगभग आपको ये अंदर स्पेस मिल रही है लगभग ये करीब 7 फीट के अराउंड, 7 से 7.5 फीट के अराउंड ये स्पेस है मेरे इस फार्म के अंदर। बाकी ये देखो बाहर से हमने ये लगभग इसको ये जो दीवार बनाई है ताकि इसको नीचे से कुत्ते वगैरह यहाँ से खोद ना पाए, तो इस तरीके से दीवार बनाई है। तो बाकी जो आपको ये दिख रहा है ये मैंने मिट्टी लगाई है। ये हमारे इधर चिकनी मिट्टी होती है, तो वो मैंने इसको ऐसे चिकनी मिट्टी लगाई है यहाँ से ताकि ये थोड़ा सा अंदर से ठंडा रहेगा। बाकी बाहर की साइड से मैंने सीमेंट से बनाया है पूरा। बाकी ये मैंने ये जाली लगाई है poultry की, जो आपको मार्केट से मिल जाएगी इजीली। तो ये मैंने इस तरीके से ये जालियाँ लगाई है मैंने।
और ऐसे ये पोल लगाए हैं, इसी के ऊपर अपना पूरा फार्म का ये जो स्ट्रक्चर है ये टिका हुआ है। तो बहुत सारे भाइयों का रहता है कि कम से कम बजट में फार्म सेटअप किया जाए, तो उसके लिए ये आइडियल फार्म है। अभी इसके ऊपर ज़्यादा मेरा खर्चा नहीं आया है, लगभग लगभग इसमें मेरा टोटल जो कॉस्ट है वो लगभग 25,000 के आसपास आई है इसके अंदर, इस फार्म के अंदर। तो बाकी इसको अभी क्या है, हमने यहाँ पे बाहर जितना भी एरिया इसका मैंने छोड़ रखा है, इसके अंदर हम जायंट किंग लगाएंगे, लगाएंगे नहीं सॉरी, लगा रखा है मैंने इसके अंदर से, आप थोड़ा दिख नहीं पा रहा होगा, यहाँ पे ये जायंट किंग लगा रखा है, पोरी वगैरह जैसे नेपियर होता है वैसे ही। और फिर इसके बाद में धीरे धीरे जब ये बड़ा हो जाएगा तब इसके अंदर ये पूरे फ्री रेंज के अंदर चली जाएगी। लगभग आधा एकड़ जगह है। और इस तरीके से मैंने ये नेट लगा रखी है, पॉलीमर की नेट आती है ये। ये मेरे को वैसे मैंने ये सेकंड हैंड ली है, एक भाई के पास में पड़ी हुई थी, 1200 रुपये की एक बिंडल। लगभग 10 फीट इसकी हाइट है ऊपर हाइट, और इसकी जो लंबाई है वो 100 फीट के अराउंड है। जैसे कि आपको उधर दिख रहा होगा मेरा नेट, तो लगभग उसका वो 200 फीट है, तो मतलब 100 फीट का एक नेट है। उसकी मेरे को 1200 रुपये पड़ी। वैसे वो बोल रहे थे कि 1500 रुपये के आसपास ही नेट आता है। बाकी यूज़ कर रहा हूँ मैं इसकी, ठीक है। वैसे हमने इसका नीचे थोड़ा सा इसको दाब दिया मिट्टी में, ताकि एकदम से कुत्ता या बिल्ली इसके अंदर घुस ना आए। बाकी मैंने एक चीज़ और अच्छी करी है इसके अंदर, ये देखो, ये ऐसे इस तरीके से लट्ठे लगाए हैं, और यहाँ पे इनको बोलते हैं फीडर और इनको बोलते हैं ड्रिंकर। सॉरी थोड़ा सा इशू हो रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये फीडर हैं दो, और वहाँ पे देखो वो एक ड्रिंकर वहाँ रखा हुआ है और एक ड्रिंकर यहाँ रखा हुआ है। तो देखो इसके अंदर इसी ये पानी भी पी रहे हैं आराम से आके। तो देखो दोस्तों, ऐसा है कि हमें फीडर लगाना क्यों ज़रूरी है और फीडर की ऐसे हमें हाइट रखनी है ऊपर, क्योंकि जब दाना डालेंगे तब दाने के अंदर क्या होता है कि ये धूल मिट्टी डाल देते हैं अपने पैरों से जो अपने पक्षी हैं। तो इस वजह से आपको हमेशा फीडर की जो हाइट है वो थोड़ी सी ऊंची रखनी चाहिए। बाकी जो अपनी ये जो मुर्गियां हैं ये प्योर देसी गावरन मुर्गियां हैं। अभी ये मेरे पास में लगभग 3 से 4 दिन हुए इनको लाए हुए, और ये मेरे को अंडा रोज़ाना अभी 2 अंडे आ रहे हैं फ़िलहाल, मैंने 3-4 दिनों से रूटीन में देखा है। बाकी धीरे धीरे ये मुर्गियाँ आ जाएंगी अंडे पे। और ये देखो अपना जो पूरा फार्म इस तरीके से।
ठीक है। तो बाकी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। देखो ये जो हमने फीडर लगाए हुए हैं, इसमें मैं अभी देखो आपको खाली लग रहे होंगे, मैं इसमें सिर्फ सुबह फिक्स टाइम है मेरा 8 बजे और शाम को लगभग 5 से 6 बजे। अभी थोड़ा ठंडी का टाइम थोड़ा है, अभी धीरे धीरे गर्मियों का टाइम आएगा तो मैं थोड़ा जल्दी डाल दूँगा 5 बजे। तो मैं इनका फ़िक्स टाइम कर रखा है, उस टाइम डाल देता हूँ। उस टाइम में खा पी के आराम से रह मतलब अपने लग जाते हैं इधर उधर घूमने के लिए। और ये मैंने थोड़ी सब्जियाँ भी, हरी सब्जियाँ लगी हुई अपने इधर, तो वो भी मैंने इसके अंदर लगा रखी है। तो भाइयों अपना कैसा लग रहा है फार्म एक बार मेरे को ज़रूर बताएं। और देखो ये मैंने बैठने के लिए भी इनके लिए बना रखा है, इसके ऊपर भी ये चढ़ के बैठ जाते हैं, उसके ऊपर भी बैठ जाते हैं। लेकिन रात को आके जैसे ही 6 के आसपास टाइम होगा ये सभी इसके ऊपर बैठ जाते हैं, इसके अंदर आके, ठीक है। तो इस तरीके से अपना पूरा फार्म है। आशा करता हूँ आपको मेरा फार्म अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी दोस्तों अपने इस चैनल के ऊपर, poultry pan info चैनल के ऊपर आपको ऐसी वीडियोस और मिलती रहेंगी, जो भी मैं एक्सपीरियंस गेन करूँगा इस poultry farming के अंदर। बाकी मेरा जो भी एक्सपीरियंस है, मैं बहुत सारे फार्म विजिट कर चुका हूँ, तो जो भी एक्सपीरियंस है मेरा तो वो आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा टाइम टू टाइम। तो आपको हो सकेगी रोज़ाना ही आपको एक वीडियो मिल जाएगी poultry farming से रिलेटेड, प्योर देसी मुर्गी पालन से रिलेटेड। क्योंकि ये जो प्योर देसी मुर्गी पालन है वो जो ऑर्गेनिक farming का हिस्सा है, तो मैं आपको हर एक अपडेट इसके अंदर देता रहूँगा। तो आप मेरे इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं। और भाइयों मैं थोड़ा ये बताना आपको भूल गया, ये मैंने बांस के लट्ठे लगा रखे हैं और इनको मैंने इसके अंदर सीमेंट के अंदर ऐसे गाड़ के और बाहर के प्लास्टिक का पाइप लगा रखा है ताकि ये नीचे से गले ना। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको ये पूरा फार्म अपना विजिट कराया और ये देखो अपने बच्चे एकदम पूरे हेल्दी। तो फाइनली मैंने अपना फार्म स्टार्ट कर लिया है। आप सभी भाइयों को अपने फार्म की अपडेट मिलती रहेगी, तो इसलिए आप मेरे चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी चलिए मिलते हैं दोबारा से नेक्स्ट वीडियो में।